नमस्कार, आप सभी का स्वागत है NCERT के लाइव इंटरैक्टिव सेशन में। मैं हूं सिमरन सिंह और आप सभी दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं ई विद्या के चैनल नंबर 10 के जरिए। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आप हमारे तमाम कार्यक्रम देख सकते हैं, हमारे साथ जुड़ भी सकते हैं। हमारा एक यूट्यूब चैनल है NCERT official, जिस पर आप हमारे प्रोग्राम्स के लाइव रिकॉर्डेड प्रोग्राम्स दोनों ही देख सकते हैं। और एक बार फिर से आपको बता दें कि इस आधे घंटे के लिए Social Science का एक सत्र लेकर आए हैं हम कक्षा 10वीं के सभी विद्यार्थियों के लिए। और दर्शकों, अपने Social Science के सत्र में आज हम बेहद महत्वपूर्ण विषय पर बातचीत करने वाले हैं, यानी हमारा विषय है Agriculture, कृषि। तो मुझे लगता है कि हमारे बच्चे इस बात से वाकिफ़ होंगे कि Agriculture क्या होता है, लेकिन ये कितना महत्वपूर्ण है, कितने इसके टाइप्स हैं, कहाँ-कहाँ किस तरह की क्रॉप्स पाई जाती हैं, उसके बारे में जानने के लिए आज का सत्र बहुत ज़रूरी है। तो दर्शकों, आपकी मुलाकात करवाते हैं हमारे मेहमान से, यानी चर्चा में हमारे साथ जो एक्सपर्ट जुड़े हैं डॉक्टर बीरबल लूनीवाल जी। नमस्कार सर, आपका स्वागत है।
जी नमस्कार।
सर सहायक प्रोफेसर हैं department of education and social sciences NCERT New Delhi से। और दर्शकों, इस पूरे सत्र के अंतर्गत ऐसे कोई भी सवाल हैं जो आपके जहन में आते हैं, कुछ भी आप हमसे पूछना चाहते हैं, हमारे एक्सपर्ट से कोई जानकारी साझा करना चाहते हैं, तो आप सभी की स्क्रीन पर हमारा कॉन्टैक्ट नंबर फ्लैश हो रहा है। बेझिझक आप हमें कॉल कर सकते हैं इस नंबर पर जो आपकी स्क्रीन पर है, 8800440559। इसके अतिरिक्त आप सभी हमारे साथ संपर्क साध सकते हैं इस ईमेल आईडी के जरिए। So the email ID for class 10 students is right there on your screens. It is dth.class10@ciet.nic.in. So without further ado, let's begin the conversation. चलिए जानते हैं और ज़्यादा समझते हैं Agriculture को। तो सर, जैसा कि हम सभी जानते हैं और बचपन से सुनते आ रहे हैं कि भारत एक कृषि प्रधान देश है और Agriculture ऐसे में कितना महत्वपूर्ण है, कृषि के बारे में जानना क्यों महत्वपूर्ण है, उसके बारे में आप हमारे सभी दर्शकों को बताइए।
जी। देखिए देखिए Agriculture है, भारत एक कृषि प्रधान देश है और यहाँ पर इसकी जो टोटल पॉपुलेशन है उसका टू बाई थ्री यानी कि दो तिहाई जो जनसंख्या है वो कृषि में संलग्न है।
जी।
तो इसलिए हमारा इसका बहुत, हमारे देश के लिए बहुत इम्पोर्टेंट रोल है इसका। Agriculture है वो हमारे लिए एक न केवल फूड के लिए है बल्कि हम लोग बहुत सारी की ऐसी चीज़ें हैं जिनको एक्सपोर्ट करके हमको देश को अर्निंग्स मिलती हैं, इसलिए ये हमारे लिए बहुत ही एक इम्पोर्टेंट है कृषि हमारे देश के लिए।
बिल्कुल सर, आगे बढ़ते हैं, पीपीटी के माध्यम से भी अपने दर्शकों को समझाने की कोशिश करते हैं।
देखिए Agriculture क्या है, पहली चीज़ ये है कि Agriculture में सिर्फ क्रॉप्स ही नहीं आती है, इसमें डिफरेंट टाइप की क्रॉप्स के साथ साथ में जो एनिमल, जो पशुपालन है या फॉरेस्ट्री है, लम्बरिंग है, हॉर्टिकल्चर है, डेयरिंग है या बी कीपिंग है, ये सारी मिला करके हम उसको Agriculture बोलते हैं। यानी कि Agriculture में ये सारी चीज़ें शामिल हैं।
Agriculture है वो केवल फूड के लिए या बिवरेज के लिए हमें यूजफुल है, साथ ही इसके जो मटेरियल है उसमें इंडस्ट्री के लिए जो रॉ मटेरियल है वो हमें Agriculture से ही मिलता है। फॉरेन एक्सचेंज जो है अर्नर अर्निंग है हमारी, बहुत सी चीज़ें जैसे चाय है, कॉफ़ी है या बहुत सी चीज़ें हम लोग एक्सपोर्ट करके उनसे जो हमको दूसरे देशों से जो हमको एक्सपोर्ट करने के बाद जो अर्निंग्स मिलती हैं वो भी Agriculture से मिलती हैं। और ये बड़ी बड़े संख्या में जो है ये एम्प्लॉयमेंट जो है वो हम लोगों को Agriculture में ही मिलता है। यानी कि ये Agriculture है वो देश में बड़े लेवल पे जो है रोज़गार का एक बड़ा साधन है, अपॉर्चुनिटी इसके द्वारा मिलती है हम लोगों को, और साथ ही सोर्स ऑफ लिविंगहुड भी Agriculture से ही है।
यानी Agriculture के माध्यम से हमें बहुत कुछ मिलता है, हम ये कह सकते हैं।
जी। जी।
तो सर Agriculture कितने टाइप्स के हो सकते हैं, या फिर मैं कहूँ कि फार्मिंग, अक्सर हम खेती बाड़ी के साथ जोड़ते हैं Agriculture को, तो फार्मिंग कितने अलग-अलग तरह के होते हैं?
जी। जी, Agriculture जो है क्लास टेन में अगर Agriculture की बात करें तो Agriculture यहाँ पर तीन टाइप का दिया हुआ है। पहला हम करेंगे प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture, जिसको फार्मिंग बोलते हैं, आदिम निर्वाह कृषि। दूसरा है इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग, जिसको हम लोग जीवन निर्वाहक कृषि बोलते हैं। और तीसरा है कमर्शियल फार्मिंग, वाणिज्यिक कृषि। यानी कि तीन तरह की जो कृषि है वो हमारे क्लास टेन का जो Chapter 4 है उसमें तीन तरह की कृषि दिया हुआ है। और भी टाइप्स हैं इसके, लेकिन वो दूसरी कक्षाओं में है। यहाँ पर तीन तरह की मेन जो है प्रकार इसके फार्मिंग के हैं। तो हम एक एक करके इनका थोड़ा डिटेल में अगर देखेंगे, पहला है प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture, आदिम जीवन निर्वाह कृषि। आदिम जीवन निर्वाह कृषि है वो उसमें क्या क्या चीज़ होती है। पहली चीज़ ये जो है ज़्यादातर old method of agriculture, agriculture में जो पुराने जो तरीके हैं उन्हीं के द्वारा ये Agriculture की जाती है। यहाँ पर जो है इंडिया के कुछ एरिया है या वर्ल्ड के कुछ एरिया है उसी में ये कृषि की जाती है। Practice in a few pockets of India using primitive tools. इसके अंदर इस Agriculture में जो पुराने जो चीज़ें हैं जैसे हल है या कुदाल है, फावड़ा है, इस तरह के जो पुराने जो चीज़ें हैं वो ही इस Agriculture में यूज की जाती हैं और डिपेंड्स ऑन नेचर। ये पूरी की तरह से यानी कि यहाँ पर कोई भी इरिगेशन या कोई फर्टिलाइज़र ये यूज नहीं किया जाता है। यहाँ पर ये पूरी तरह से नेचर के ऊपर डिपेंड है, प्रकृति के ऊपर डिपेंड है। यानी कि प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture में ओल्ड मेथड यूज किए जाते हैं। दूसरा ये कुछ पार्ट में ही की जाती है, इसके लिए प्रिमिटिव टूल्स यूज किए जाते हैं। और दूसरा इसका ये केवल प्रकृति जो है उसी के ऊपर निर्भर है, नेचर पे डिपेंड है। यहाँ पर किसी भी तरह का कोई फर्टिलाइजर या कोई इरिगेशन ये इस Agriculture में नहीं किया, पेस्टिसाइड नहीं होता है।
यानी पेस्टिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड्स का इस्तेमाल नहीं होता इस दौरान।
जी।
बिल्कुल, आगे बढ़ते हैं।
ये जो है इसको जो प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस Agriculture है, आदिम जीवन निर्वाह कृषि है, इसको हम लोग शिफ्टिंग Agriculture भी बोलते हैं। इसका कुछ इस तरह का है कि शिफ्टिंग Agriculture क्यों बोलते हैं इसको, कि ये ज़्यादातर जो जिस एरिया में की जाती है वो जो फार्म होता है वो छोटा-छोटा फार्म ज़्यादातर ये ट्राइबल या आदिवासी जो पुराने लोग हैं उनके द्वारा की जाती है।
हम्म।
और ये जो है उस एरिया को छोड़ करके तीन चार साल उस एरिया में Agriculture करते हैं और उसके बाद में वहाँ से दूसरी जगह पर शिफ्ट हो जाते हैं, क्योंकि उसकी फर्टिलिटी या उस कम हो जाती है उस एरिया की। अगर फर्टिलिटी कम होती है तो दूसरा एरिया शिफ्ट हो जाते हैं और वहाँ पर Agriculture करने लग जाते हैं।
जी।
तो इसका इस तरह से दूसरी जगह पे शिफ्ट होने से इसको नाम शिफ्टिंग Agriculture भी है। दूसरा ये जो वन है, वन क्षेत्र है या फॉरेस्ट एरिया है, उसको एक तरह से जला करके और उसके द्वारा जो फील्ड है वो तैयार किया जाता है, इसलिए इसको बर्न और स्लैश Agriculture भी बोलते हैं।
और सर जब हम भारत की बात करते हैं तो भारत में इस तरह का Agriculture या फार्मिंग कहाँ देखने को मिलती है?
देखिए, हाँ जी, तो भारत में जो है इस तरह का Agriculture है, कई एरिया हैं, जैसे नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स हैं, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स हैं, वहाँ पर इसको झूमिंग नाम से जानते हैं, तो झूमिंग Agriculture यहाँ पर है।
हम्म।
दूसरा जैसे राजस्थान का जो साउथर्न पार्ट है वहाँ पर इसको वालरे बोलते हैं, या आंध्र प्रदेश है वहाँ इसको पेंडा बोलते हैं। तो अलग-अलग एरिया है, उसमें नाम अलग-अलग हैं, लेकिन Agriculture वही शिफ्टिंग Agriculture या बर्न और स्लैश Agriculture या प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस Agriculture, ये सभी एक ही नाम है। विश्व में इसका जो नाम है, जैसे मिल्पा है, वो सेंट्रल अमेरिका है, जो मेक्सिको वाला एरिया है उसको वहाँ पर इसको मिल्पा बोलते हैं।
हम्म।
रोका है वो ब्राज़ील में इसको बोलते हैं, मजोले है वो सेंट्रल अमेरिका में बोलते हैं, कोनाको है वो वेनेजुएला में बोलते हैं, रे है वो वियतनाम में बोलते हैं, और लदांग है वो इंडोनेशिया में बोलते हैं। तो ये Agriculture है, ज़्यादातर ट्रॉपिकल हिली एरिया है, वहाँ पर ये ज़्यादातर की जाती है। भारत में अगर इसकी बात करें, जैसे इसका डायग्राम आप देखेंगे, इस तरह का एक फील्ड तैयार कर लिया जाता है और ये इसमें तीन या चार साल Agriculture की जाती है, फिर इसकी फर्टिलिटी कम हुई तो इस एरिया को छोड़ करके दूसरे एरिया में खेती करने लगते हैं, तो इस तरह का एक शिफ्टिंग हो जाता है, इसलिए इसको शिफ्टिंग Agriculture या बर्न और स्लैश Agriculture बोलते हैं।
जी। हम्म। जी।
भारत में इसका जो है, जैसे इसको अलग-अलग एरिया में अलग-अलग, जैसे दहिया है मध्य प्रदेश में बोलते हैं, पोडू है या पेंडा जिसको आंध्र प्रदेश में बोलते हैं, कुमारी है वो वेस्टर्न घाट में बोलते हैं, वेस्टर्न जो घाट एरिया है, या वालरे वाल्ट्रे जो है साउथ ईस्ट राजस्थान में इसका नाम, इसी Agriculture का नाम अलग है। तो ये है प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस Agriculture. और इसको हम दूसरी जो Agriculture आती है वो आती है इंटेंसिव सब्सिस्टेंस Agriculture, गहन निर्वाह खेती जिसको बोलते हैं हिंदी में, गहन निर्वाह खेती।
हम्म।
ये जो Agriculture है वो जो है इसका मेन है aim is sustain for life, protect in the area high population. हमारे देश का जो ज़्यादातर जहाँ हाई पॉपुलेशन रहती है, जनसंख्या का बहुल क्षेत्र है, उस एरिया में ये जो है गहन निर्वाह खेती की जाती है। ये ज़्यादातर this system is labour intensive farming, इसमें बहुत ज़्यादा लेबर की ज़रूरत होती है।
हाई बायोकेमिकल इनपुट्स इसमें यानी कि पेस्टिसाइड, केमिकल्स, ये इसके अंदर बहुत ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं और इरिगेशन इसके अंदर होता है।
हम्म।
और दूसरा जो है ये using small parcels of land also under cultivation.
तो सर यहाँ पर जो कहा गया है कि ये सिस्टम लेबर इंटेंसिव फार्मिंग है, तो इसका क्या मतलब हुआ लेबर इंटेंसिव?
जी, यानी कि इसमें जनसंख्या है बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है और बहुत ज़्यादा लेबर इसके अंदर ज़रूरत होती है। यानी कि कम एरिया में बहुत घना अगर हमको खेती करना है तो वो एक तरह से इंटेंसिव सब्सिस्टेंस Agriculture होती है।
हम्म।
फॉर एग्जांपल जैसे अपना नॉर्दर्न इंडिया है, पंजाब हरियाणा है, उत्तर प्रदेश है, यहाँ पर जो चावल और गेहूँ की जो खेती की जा रही है वो एक तरह से इंटेंसिव सब्सिस्टेंस Agriculture ही है।
जी। हम्म।
यानी कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन इसके अंदर इन्वॉल्व है, श्रम श्रम शक्ति है वो ज़्यादा चाहिए इसके अंदर।
बहुत ज़्यादा लोगों को काम दिया जाता है इसके अंतर्गत।
जी, श्रम शक्ति है वो ज़्यादा चाहिए और यहाँ पर जो है केमिकल, पेस्टिसाइड और इरिगेशन, इन सभी का यूज़ यहाँ पर साइंटिफिक तरीके से किया जाता है।
जी। जी।
लेकिन ये जो Agriculture है इसके अंदर जो भी जो उत्पादन होता है वो यहाँ ज़्यादा पॉपुलेशन होने से यहीं पर एक तरह से यूज हो जाता है। वो जो उत्पादन है वो यहीं पर यूज कर लिया जाता है, उसका एक्सपोर्ट या कमर्शलाइजेशन नहीं होता है इस Agriculture में। फॉर एग्जांपल वीट है, वीट है जो पंजाब हरियाणा और नॉर्दर्न उत्तर प्रदेश है, यहाँ पर एक तरह से कैपिट ये इंटेंसिव सब्सिस्टेंस Agriculture है, जीवन निर्वाह खेती है।
हम्म। जी।
लेकिन अगर राइस यहाँ पर है तो उसको कमर्शियल सब्सिस्टेंस Agriculture बोलेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो आ, एक तरह से राइस है उसका उत्पादन एक तरह से बेचने के लिए किया जाता है, कमर्शियल।
जी। यानी सरप्लस में उसका हमें एग्जिस्टेंस मिलता है।
जी, वो यहाँ पर यूज़ नहीं होता, वो बेचने के लिए किया जाता है, तो उसको हम लोग कमर्शियल इंटेंसिव Agriculture में लेंगे।
हम्म।
तो यहाँ इंटेंसिव का मतलब यही है कि गहन निर्वाह खेती, बहुत सारे ज़्यादा श्रमिक यहाँ पर या बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन इन्वॉल्व रहती है और बहुत थोड़े एरिया में बहुत ज़्यादा केमिकल, पेस्टिसाइड, इरीगेशन के माध्यम से बहुत ज़्यादा यहाँ पर कम क्षेत्र में उत्पादन लिया जाता है।
जी। तो अब मुझे लगता है कि हमें कमर्शियल फार्मिंग की ओर आगे बढ़ना होगा।
जी, एक तीसरा जो Agriculture है कमर्शियल फार्मिंग, कमर्शियल फार्मिंग है, इसके अंदर ज़्यादातर उत्पादन है वो ज़्यादा होता है और यहाँ पर जो पर हेक्टेयर या जो यील्ड है पर हेक्टेयर जो उत्पादन है बहुत ज़्यादा रहता है इसके अंदर।
हम्म।
और यहाँ पर मेन जो है बहुत सारे क्या जो कमर्शियलाइज यानी बेचने के लिए, और जो इस यहाँ पर भी जो है इरिगेशन का है, फर्टिलाइजर्स का है या हाई वैरायटी वाले जो बीज हैं, ये हाई वैरायटी वाले जो बीज हैं वो यहाँ पर यूज़ किए जाते हैं और इसका उत्पादन जनरली एक्सपोर्ट या सामान जो जो भी उत्पादन हो रहा है उसको बेचने के लिए किया जाता है। तो using higher doses for modern inputs, using high yield varieties of seeds, the main is to gain profit. यहाँ पर प्रॉफिट के लिए ये काम होता है। यूजिंग क्रॉप स्पेशलाइजेशन, यानी कि जो क्रॉप है उसका स्पेशलाइजेशन है, यानी कि यहाँ पर एक ही जो क्रॉप है वो ज़्यादातर उत्पादन की जाती है कमर्शियल में, जैसे चाय है, कॉफ़ी है, रबड़ है, इस तरह की जो क्रॉप हैं वो एक बड़े फील्ड में एक ही तरह की क्रॉप उगाई जाती है और उसका मेन जो उद्देश्य रहता है वो कमर्शियल रहता है, ज़्यादा मात्रा में उत्पादन करके उसका कमर्शियल जो है यानी कि बेचने के लिए वो की जाती है, लाभ कमाने के लिए ये खेती की जाती है।
हम्म। ज़्यादा मात्रा में हो वो। जी।
जिसमें rice, oil seed, sugar cane, cotton, high variety yield, ये इसकी विशेषताएं हैं। जी।
बिल्कुल, आगे बढ़ते हैं। ये तीन तरह की फार्मिंग के बारे में तो हमने जान लिया।
कमर्शियल कमर्शियल जो Agriculture है उसमें जो प्लांटेशन Agriculture है वो एक कमर्शियल फार्मिंग है, उसी का पार्ट है। और इसकी जो मेन विशेषता ये है कि it's also called tree और bush farming, crops are grown for sale in market. ये प्लांटेशन Agriculture में ज़्यादातर जो क्रॉप हैं वो मार्केट में बेचने के लिए की जाती हैं। यहाँ पर बड़े एरिया में प्लांटेशन किया जाता है, जैसे चाय का है या कॉफ़ी का है, रबड़ का है, कोकोनट का है, एक बड़े एरिया के अंदर जो है इसका उत्पादन किया जाता है। Most operation are carried out manually, यहाँ पर ज़्यादातर जो है मैनुअली काम किया जाता है। Womens are employed in the garden, जैसे टी गार्डन है या रबड़, यहाँ पर जो सस्ता श्रमिक है वो यहाँ पर जो महिलाएं हैं उनको ज़्यादातर इन्वॉल्व इसमें किया जाता है। और ये जो क्रॉप हैं जैसे चाय है, कॉफ़ी है, रबड़ है, फ्रूट्स हैं, स्पाइसीज हैं और शुगर केन है, कोकोनट है, ये ज़्यादातर है वो कमर्शियल Agriculture का जो प्लांटेशन Agriculture है उसमें आता है। ये प्लांटेशन क्रॉप्स हैं।
और सर ये हमें हमारे देश में जब हम बात करते हैं तो हमारे देश के कौन-कौन से क्षेत्रों में हमें ये क्रॉप्स मिल सकती हैं, कौन से रीजन्स में ये डिवाइडेड है?
जी। देखिए, अगर चाय की बात करें हम लोग, चाय की बात करें तो चाय का जो है ज़्यादातर उत्पादन है वो असम एक हमारे देश में सबसे बड़ा उत्पादक है, वो असम है।
जी।
और दूसरा जो आता है वो वेस्ट बंगाल है, पश्चिम बंगाल इसका दूसरा बड़ा उत्पादक है।
हम्म।
इसके अलावा जो है नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स हैं चाय के लिए, और उत्तराखंड और जो हिमाचल प्रदेश है या साउथ में जो नीलगिरी माउंटेन कर्नाटक और केरला, तमिलनाडु का जो नीचे वाला पार्ट है वहाँ पर एक तरह से चाय की खेती की जाती है। इसके साथ ही जो प्लांटेशन Agriculture है उसके अंदर जैसे रबड़ है, ये ज़्यादातर केरला है, जो कर्नाटक केरल है वहाँ पर उस एरिया में ही इसका रबड़ का किया जाता है। नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स जैसे मेघालय है वहाँ पर रबड़ का उत्पादन होता है हमारे देश में।
हम्म।
ऐसे ही कोकोनट है, जो कोस्टल एरिया है वहाँ पर कोकोनट का उत्पादन इस तरह के प्लांटेशन देखने को मिलता है। कॉफ़ी है, कॉफ़ी है कर्नाटका में हमारे देश का सबसे बड़ा उत्पादक है वो कर्नाटका है। तो इस तरह से जो है प्लांटेशन Agriculture है वो देश का जो ज़्यादातर असम, वेस्ट बंगाल और नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स और उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और जो साउथ वाले जो एरिया हैं तमिलनाडु, केरल का, वहाँ पर ये फसल उत्पादन होता है इसका। जी।
और सर जब हम फसलों के उत्पादन की बात करते हैं तो अक्सर हमने सुना है कि इसमें अलग-अलग सीजन्स होते हैं, जैसे रबी हो गया, खरीफ हो गया, तो इसके बारे में हमें और बताइए कौन-कौन से सीजन्स होते हैं और ये हमारे कौन-कौन से महीने होते हैं?
जी देखिए, खरो जो फसल है वो तीन सीजन में उगाई जाती हैं। तीन क्रॉप का फसल होता है, एक होता है खरीफ, एक होता है रबी और एक होता है जायद। इनका जो टाइमिंग है, जो खरीफ का क्रॉप है वो जनरली जो मानसून जब आता है, स्टार्ट होता है, तब खरीफ की जो फसल है वो उगाई जाती है। तो जून से स्टार्ट होकर के सितंबर और अक्टूबर तक का इसका जो है फसल तैयार हो जाती है। और इसके अंदर जो मेन जो क्रॉप है उसमें जैसे राइस है, मेज है, मक्का है, ज्वार है, बाजरा है, कॉटन जो कपास बोलते हैं, ग्राउंड नट है, मूंग है, उड़द है, इस तरह की जो ये क्रॉप है ये सारी खरीफ की क्रॉप हैं। और इनका जो टाइमिंग रहता है वो मानसून आता है, जब हमारे यहाँ जून में मानसून आता है तब ये फसल उगाई जाती है और इनका पक कर तैयार होने का जो टाइम है वो सितंबर और अक्टूबर अक्टूबर तक ये फसल तैयार हो जाती है।
यानी मानसून के समय में तो हम ये समझ सकते हैं कि इन्हें पानी की ज़्यादा ज़रूरत होती है इस तरह की क्रॉप्स को।
नहीं, इनको पानी की थोड़ा ज़रूरत तो कम होती है क्योंकि मानसून पे ही डिपेंड है, इनको अलग से इरिगेशन की ज़रूरत नहीं होती है।
जी। जी। अच्छा, एक्स्ट्रा वाटर की नहीं ज़रूरत पड़ती।
हाँ, एक्स्ट्रा वाटर की ज़रूरत नहीं होती है, ये ज़्यादातर जो मानसून होता है उसी से हो जाती है।
हम्म।
कोई एक बार या दो बार उसमें अगर सिंचाई कर ज़रूरत पड़ सकती है, लेकिन जनरली ये जो क्रॉप है, बाजरा है, मक्का है, ज्वार है, ये इस तरह की जो है।
हम्म।
बाकी राइस में सिंचाई की ज़रूरत होती है, तो मानसून पे डिपेंड जनरली ये जो खरीफ है इसमें तापमान है थोड़ा ज़्यादा चाहिए।
हम्म। जी।
और दूसरी जो क्रॉप आती है वो है रबी की क्रॉप है। रबी की क्रॉप में जनरली इसका जो सीज़न होता है वो अक्टूबर लास्ट से नवंबर से स्टार्ट होकर के और फरवरी मार्च तक का जो मार्च तक का जो टाइम है वो एक तरह से रबी की क्रॉप के लिए रहे। और इसमें जो है ठंडा अभी जो अभी टाइम चल रहा है, जैसे अभी जनवरी का टाइम है, तो अभी ये रबी की जो फसल है उसका टाइम है।
जी।
तो इस समय जो क्रॉप है उसमें मेन जो है जैसे गेहूँ है, जौ है, चना है, सरसों है, ये जो क्रॉप हैं वो अभी रबी की क्रॉप हैं। और इनमें जो है चना, गेहूँ, जौ, ये जो है इनमें ज़्यादातर जो है इस समय हमारे यहाँ पर बारिश नहीं होती है, तो ज़्यादातर इनमें हम लोग सिंचाई करके इरिगेशन के द्वारा ये जो फसल है वो तैयार की जाती है।
हम्म।
जी। तीसरी जो क्रॉप आती है वह वो आती है जायद की क्रॉप है। जायद जो है वो एक तरह से जो रबी की क्रॉप और जो खरीफ की जो क्रॉप है, यानी कि जो गर्मी का जो टाइम रहता है मार्च से स्टार्ट होकर के जो जून तक का जो टाइम है, उस समय जो गर्मी के मौसम में जो उगाई जाने वाली जो क्रॉप है वो जायद की क्रॉप होती है। और जायद की जो क्रॉप है उसमें मुख्यतया जैसे जो एक तरह से वेजिटेबल्स हैं वो होती हैं। इसके अलावा जो खरबूजा है या ककड़ी है, तरबूज है या जो फली की सब्जी है, इस तरह की तो सब्जियां जो हैं वो यहाँ पर ज़्यादातर इस जायद में उगाई जाती हैं। कुकुम्बर, वाटरमेलन, मशरूम, ये सारी जो हैं वो जायद की क्रॉप हैं।
और सर, जब हम इन फसलों के उत्पादन की बात करते हैं तो क्या क्लाइमेटिक जो हमारी कंडीशंस हैं उनकी एक महत्वपूर्ण भूमिका है इनके उत्पादन में? कितना टेम्परेचर है, क्या इन सब पे निर्भर करता है कि क्रॉप किस तरह से फलेगी फूलेगी?
जी। जी जी, देखिए कोई भी जो क्रॉप है उसके लिए एक निश्चित तापमान और जिसको हम ज्योग्राफिकल कंडीशन बोलते हैं उसकी ज़रूरत होती है। तो पहला जैसे मान लीजिए हम लोग गेहूं की बात करें तो गेहूं है उसके लिए जैसे रबी का क्रॉप है और रबी का क्रॉप है तो इसके लिए जो तापमान है नियर अबाउट 15 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि 15 से 20 डिग्री का जो तापमान है वो एक सही उचित तापमान रहता है यहाँ पर।
हम्म।
उस और जबकि जो इसके लिए जो इरीगेशन या जो सिंचाई या जो रेनफॉल की जो ज़रूरत होती है वो नियर अबाउट 50 से 75 सेंटीमीटर जो बारिश है वो इसके लिए पर्याप्त रहती है। साथ ही इसको इरिगेशन के द्वारा हम तैयार करते हैं। मेन जो है तापमान और दूसरा जो है रेनफॉल। तो तापमान 15 से 20 डिग्री होना चाहिए गेहूं की क्रॉप के लिए और दूसरा जो है रेनफॉल है वो 50 से 75 सेंटीमीटर के आसपास इसमें होनी चाहिए। ऐसे ही जो चावल है, जैसे राइस है, राइस है वो एक खरीफ की क्रॉप है और उसके लिए जो है जो तापमान है वो लगभग 25 डिग्री के आसपास होना चाहिए और साथ ही उसमें जो पानी की जो या रेनफॉल की जो ज़रूरत होती है वो मोर देन 100 सेंटीमीटर यानी कि 100 सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश होना चाहिए उसके लिए। तो ये क्रॉप उसी इस जो क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं उसमें ये होती हैं। तो दोनों ही क्रॉप, चावल जो है वो एक तरह से कई जगह पर जो साउथ इंडिया है, जैसे नॉर्थ इंडिया है वहाँ तो एक खरीफ की क्रॉप है, लेकिन साउथ में जो है कई बार ये रबी के साथ में भी बोई जा सकती है क्योंकि वहाँ ओशियन इफेक्ट की वजह से वहाँ पर जो तापमान है वो थोड़ा सा ऊंचा रहता है।
हम्म। जी।
तो चावल है उसकी कई बार हमारे देश में तीन तीन क्रॉप भी ली जाती हैं।
जी।
तो जैसे अमन, ओस और बोरो तीन क्रॉप हैं चावल की और ये हमारे तीन तीन क्रॉप यानी कि वेस्ट बंगाल है, उड़ीसा जो कोस्टल एरिया है वहाँ पर जैसे चावल की तीन तीन क्रॉप भी हम लोग लेते हैं। तो जी।
बिल्कुल। और सर, इस सत्र के अंतर्गत आपने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी है हमें, लेकिन अब समय इजाज़त नहीं दे रहा कि हम सत्र को आगे बढ़ाएं। ये जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण थी और इससे पहले कि इस सत्र को यहीं विराम दें, मैं चाहूँगी आप हमारे दर्शकों को, जो हमारे बच्चे हमारे साथ जुड़े हैं, उन्हें एक बारी चंद शब्दों में बता दीजिए कि ये विषय इतना महत्वपूर्ण क्यों है, Agriculture के बारे में जानना क्यों ज़रूरी है हम सभी के लिए।
देखिए, भारत है, भारत की इकोनॉमी है, उसमें बहुत एक Agriculture का बहुत बड़ा रोल है। साथ ही जैसे Agriculture में कौन सी क्रॉप कब हो रही है, रबी की क्रॉप क्या है, खरीफ की क्रॉप क्या है, और हमारा जो डायरेक्ट एक तरह से इन्वॉल्वेशन या हम डायरेक्ट जो एक तरह संपर्क में है वो इनसे रहते हैं। तो हमारे एक तरह से इकोनॉमी के लिए या हम एक तरह से सब्जेक्ट के रूप में हम लोगों को डेली लाइफ में जो चीज़ें ये हमें को बहुत ज़रूरत होती है।
बिल्कुल।
तो इसलिए इन क्रॉप्स के बारे में हमको जानना बहुत ज़रूरी है कि इसके लिए क्या तापमान चाहिए।
जी सर।
और नेक्स्ट जो हम लोग किसान हैं, हमारे बहुत सारे जो परिवार हैं, बहुत से बच्चे हैं, उनके परिवार हैं वो इसी Agriculture से जुड़े हुए हैं, तो वहाँ पर उनका एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट रोल हो सकता है उनके लिए कि क्या तापमान होना चाहिए, क्या इसके लिए हमको कैसे इंटेंसिव Agriculture कैसे करेंगे, प्लांटेशन Agriculture कैसे करेंगे, तो इसकी ये पढ़ करके हम उनको बेहतर और ज़्यादा बेहतर किया जा सकता है।
बिल्कुल, और मुझे लगता है कि अभी तक हमारे दर्शक भी इस बात को भली-भांति समझ चुके होंगे किस तरह के अलग-अलग फार्मिंग्स होती हैं, किस तरह के अलग-अलग फसलों का उत्पादन होता है, कौन-कौन से सीजन्स में। सर, बहुत-बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस जानकारी के लिए धन्यवाद।
जी, थैंक यू.
और जितने भी दर्शक आज हमारे साथ जुड़े हुए थे, खास तौर पर हमारी कक्षा 10वीं के सभी विद्यार्थी, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। दर्शकों, इससे पहले कि इस सत्र को यहीं विराम दें, एक विशेष जानकारी है आप सभी के लिए। यह जानकारी एक प्रतियोगिता से जुड़ी हुई है और इसका बैनर हम अपने हर सत्र में आपकी स्क्रीन पर फ्लैश करते हैं। तो जानकारी कुछ इस प्रकार है। दर्शकों, हमें बहुत खुशी हो रही है कि C I T N C E R T इस वर्ष के लिए अखिल भारतीय बच्चों की शैक्षिक ई कंटेंट प्रतियोगिता की घोषणा कर चुका है।
यदि आप एक शिक्षक, शिक्षक प्रशिक्षक, छात्र या स्वतंत्र शैक्षिक ई कंटेंट निर्माता हैं तो आप प्रतियोगिता के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ ई कंटेंट भेजने के लिए आमंत्रित हैं। अधिक जानकारी एवं प्रवेश फॉर्म के लिए कृपया CIET की वेबसाइट देखें अथवा स्क्रीन पर दिखाए जा रहे क्यूआर कोड को अपने मोबाइल फ़ोन से स्कैन करिए और आप हमारी वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। अपनी एंट्रीज आप सबमिट कर सकते हैं, जिसकी अंतिम तिथि है 10 जनवरी 2024। एक बार पुनः आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। तो दर्शकों, अपने Social Science के इस सत्र को हम यहीं पर विराम देते हैं, पर कुछ ही समय में हम वापस हाजिर होंगे अपना अगला सत्र लेकर जो रहेगा साइंस का। तो कक्षा नौवीं के सभी विद्यार्थी हमारे साथ जुड़े रहिए और आपको बता देते हैं कि हमारा विषय है force and laws of motion, जिसके बारे में हम विस्तार से समझेंगे अपने अगले सत्र में। तो आप देखते रहिए ई विद्या चैनल्स। नमस्कार।